Students, average profit method से goodwill निकालने के लिए आपको ये दो फॉलोइंग स्टेप्स फॉलो करने हैं। पहला स्टेप तो ये है कि आपको एवरेज प्रॉफिट निकालना है of given number of years. तो total profit of that given number of years को नंबर ऑफ गिवन ईयर्स से डिवाइड कर दीजिए। सपोज आप चार साल का एवरेज प्रॉफिट निकालना चाहते हैं तो चार साल के प्रॉफिट को जोड़ लीजिए और चार से डिवाइड कर दीजिए। अगर पाँच साल का एवरेज प्रॉफिट निकालना चाहते हैं तो पाँचों साल के प्रॉफिट को जोड़ दीजिए और पाँच से डिवाइड कर दीजिए। इस बात का और ध्यान रखिएगा कि अगर किसी साल लॉस हो गया होगा तो उसको प्लस नहीं माइनस करना है, ठीक है बच्चों। और जब आपका एक बार एवरेज प्रॉफिट निकल आता है तो आपको गुडविल निकालने के लिए इस एवरेज प्रॉफिट को नंबर ऑफ ईयर्स परचेज से मल्टीप्लाई करना है। और ये number of years purchase average वाले नंबर ऑफ ईयर्स से अलग होंगे बच्चों, ये क्वेश्चन में गिवन होते हैं आपको, तो ये ध्यान रखिएगा नंबर ऑफ ईयर्स परचेज अलग हैं, एवरेज प्रॉफिट वाले नंबर ऑफ ईयर्स अलग होते हैं। तो इन दो स्टेप्स को फॉलो करके आप गुडविल निकाल सकते हैं average profit method. बच्चों, super profit method से गुडविल निकालने के लिए आपको ये चार स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहले स्टेप में आपको निकालना है एवरेज प्रॉफिट, जिसका फॉर्मूला होता है total profit of given years divided by number of given years, ठीक है बच्चों। उसके बाद आपको निकालना है नॉर्मल प्रॉफिट, जिसका फॉर्मूला होता है normal rate by hundred multiplied by capital employed. और जब ये दोनों निकल के आ जाते हैं आपके, तो इनके डिफरेंस से ही हमें सुपर प्रॉफिट मिलता है। तो हमारा थर्ड स्टेप है सुपर प्रॉफिट निकालना, जिसका फॉर्मूला है average profit minus normal profit. और जब सुपर प्रॉफिट भी मिल गया तो उसके बाद गुडविल निकालने के लिए सिंपली इस सुपर प्रॉफिट को नंबर ऑफ ईयर्स परचेज से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपकी गुडविल आ जाएगी, ठीक है बच्चों। तो पहले एवरेज निकालिए, एवरेज प्रॉफिट, फिर नॉर्मल प्रॉफिट, इनके डिफरेंस से सुपर प्रॉफिट, और super profit into years of purchase is equal to goodwill. Students, capitalisation of average profit method से गुडविल कैसे निकाली जाती है, आइए देख लेते हैं। हमें सबसे पहले निकालना है एवरेज प्रॉफिट। उसके लिए हमें total profit of given years को नंबर ऑफ गिवन ईयर्स से डिवाइड कर देना है। अगर चार साल के प्रॉफिट ले रहे हो तो चारों साल के प्रॉफिट जोड़िए, अपॉन फोर कर दीजिए। तीन साल का ले रहे हैं तो तीनों साल के प्रॉफिट जोड़िए, अपॉन थ्री कर दीजिए, आपका एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा। फिर आपको निकालना है कैपिटलाइज एवरेज प्रॉफिट, यानी कि जो भी आपका एवरेज प्रॉफिट निकल कर आया है उसे नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न से डिवाइड कर दीजिए, या ये कह लीजिए कि average profit into hundred divide by normal rate, ठीक है। इससे आपका कैपिटलाइज एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा, जिसे हम कैपिटलाइज वैल्यू ऑफ फर्म भी कहते हैं। फिर गुडविल निकालने के लिए आप अपने इस कैपिटलाइज एवरेज प्रॉफिट में से कैपिटल एम्प्लॉयड को माइनस कर दीजिएगा। कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि net assets, assets minus liabilities. तो कैपिटलाइज एवरेज प्रॉफिट जो आपका स्टेप टू से आया था उससे कैपिटल एम्प्लॉयड माइनस करिए, आपकी गुडविल आ जाएगी। तो ये तीन स्टेप हैं जिन्हें आपको फॉलो करना है for the purpose. Students, capitalisation of super profit method के थ्रू गुडविल कैसे निकाली जाती है, आइए देख लेते हैं। हमारा सबसे पहला स्टेप होगा एवरेज प्रॉफिट निकालना, जिसके लिए आपको total profit of given years को नंबर ऑफ गिवन ईयर्स से डिवाइड कर देना है।
आपका एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा। दूसरा स्टेप होगा हमारा नॉर्मल प्रॉफिट निकालना, जिसके लिए आपको नॉर्मल रेट को कैपिटल एम्प्लॉयड से मल्टीप्लाई करना है, यानी फॉर्मूला बना normal rate by hundred multiplied by capital employed. तीसरा स्टेप होगा हमारा सुपर प्रॉफिट निकालना, जिसके लिए आप एवरेज प्रॉफिट में से नॉर्मल प्रॉफिट को माइनस कर देंगे, आपका सुपर प्रॉफिट आ जाएगा। और जब सुपर प्रॉफिट आ जाएगा तो सुपर प्रॉफिट को आपको नॉर्मल रेट से डिवाइड करना है, या ये कह लीजिए super profit into hundred divide by normal rate. ठीक है बच्चों, इससे आपकी गुडविल निकल के आ जाएगी। तो ये चार स्टेप आपको फॉलो करने होते हैं गुडविल निकालने के लिए कैपिटलाइजेशन और सुपर प्रॉफिट मेथड में। ठीक है बच्चों, इनको दिमाग में बैठा लीजिए बच्चों। एवरेज प्रॉफिट निकालते समय अगर आपको इनमें से कोई फॉलोइंग एडजस्टमेंट दे रखी है तो आपको उनका ट्रीटमेंट इस तरह से करना है बच्चों। एबनॉर्मल लॉस और नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस प्लस कर दिए जाते हैं उस ईयर के प्रॉफिट में। एबनॉर्मल गेन और नॉन ऑपरेटिंग इनकम माइनस कर दिए जाते हैं। ओवर वैल्यूड क्लोजिंग स्टॉक है तो माइनस करिए, ओपनिंग स्टॉक है तो प्लस करिए, अंडर वैल्यूड क्लोजिंग स्टॉक है तो प्लस करिए, ओपनिंग स्टॉक अंडर वैल्यूड है तो माइनस करिए। एसेट को गलती से एक्सपेंस मान लिया था पहले तो उसे आप प्लस कर दीजिए उस एसेट के अमाउंट को और उसके डेप्रिसिएशन को माइनस करिए गिवन ईयर में से भी और सक्सेसिव ईयर में से भी, स्ट्रेट लाइन या रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड के अकॉर्डिंग जैसा क्वेश्चन में कह रखा हो, नहीं कह रखा हो तो रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड से करिएगा। वहीं अगर आपने एक्सपेंस को गलती से एसेट मान लिया था तो उसे आप वापस माइनस करिए, मगर उसके डेप्रिसिएशन को प्लस करिए गिवन ईयर में से भी और आने वाले ईयर में से भी। ठीक है बच्चों, कोई एक्सपेंस पहले माइनस होना रह गया था तो अब माइनस कर दीजिए, और पार्टनर को सैलरी या रेमुनरेशन दिया जाना है तो उसे भी माइनस करिए from the profit of that particular year.